तो हमने लेसन new two Miracle accounting software के लेसन नम.2 में आपने देखा था कि master में account और product कैसे create कर सकते हैं तो आज हम lesson नम.3 में यह देखने वाले है कि उसके लिए हम sale और purchase entry कैसे करते हैं चलिए transaction में यहाँ से आप sale और sale invoice में और यहाँ पर add कर दीजे तो सबसे पहले मैं जे भी एंटरप्राइज के सचेल कर रहूँ तो टेक्स इन्वोईस यहाँ पर आप तो नहीं सबसे कोई भी डेट डाल दीजिए चलिए मैं डाल देता हूँ और सिरियल नॉबर बिल के लिए और यहाँ पर आइटम आप गी चो भी सेल करना चाहते हैं कि चलिए रखके देखेंगे आप आइटम भाइस भी प्रिट कर सकते हैं कि कि इस तरह से आप से की एंट्री ह सकते और ऋड söz कर सकते और यहां से हम Sell Entry कर सकते हैं और अब हम देखने वाले हैं कि पर्चेस Entry कैसे कर सकते हैं परचेस Entry में आपको सबसे पहले ट्राइजिक्शन में पर्चेस इन वह इसमें जाना होगा और यहां पर एड़ पर क्लिक कर दीजिए एंटर कर दीजिए और आप यहां पर जो भी आप डेट डालना चाहते हैं यहां पर इनो इस नंबर उसका चोपी है वहां लीजियो कि 36 से तो आप यहां पर डाल सकते हैं यहां पर हमने आइटम जो प्रोडुक में क्रियेट की थी वह यहां पर आप सिलेक कर लीजिए आप कितने किलोग्राम पर्चेस कर रहे हैं उसी सब कि आप ले लिए ठीक आप यहां पर इस तरह से आफ कर सकते हैं अगर आपको इसकी बाद में कोई प्रिंट आउट करनी है तो यहां पर पर इस तरह से सकते हैं नेक्स्ट में देखने वाले हैं कि क्विक एंट्री और बेंक की एंट्री हम कैसे कर सकते है